हेलो स्टूडेंट्स, रियल analysis के थर्ड यूनिट के इलेवेंथ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम प्रूफ करेंगे इंटीरियर ऑफ सेट से रिलेटेड। हम लोग ये प्रूफ करेंगे कि किसी भी सेट का जो इंटीरियर होता है वो एक open set होता है। तो याद करिए, जब मैंने आपको open set पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि अगर आप इंटीरियर निकालें क्लोज इंटरवल वन कॉमा टू का तो ये आता है open interval one comma two. अगर आप इंटीरियर निकालें वन कॉमा टू का तो ये भी आता है वन कॉमा टू ही। अगर आप इंटीरियर निकालें नेचुरल नंबर का तो ये एम्प्टी सेट आता है। इंटीरियर निकालें अगर रियल नंबर का तो ये रियल नंबर आता है। इंटीरियर अगर निकालें लेट से क्यू का तो ये एम्प्टी सेट आता है। ठीक है, इंटीरियर निकालें अगर phi का तो ये phi ही आता है। और जब मैंने आपको open set पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि ये एक open set है, ये भी open set है, ये भी open set है, ये भी open set है, ये दोनों भी open set है। तो आप देख रहे हैं किसी भी सेट का आप इंटीरियर निकाल रहे हैं तो open set आ रहा है। इस सेट का भी आपने इंटीरियर निकाला तो open set आया, इस सेट का भी आपने इंटीरियर निकाला तो open set आया। मतलब किसी भी सेट का इंटीरियर निकाल लीजिए open set ही आता है। देखिए ये open set नहीं है क्योंकि वन और टू जो है वो interior point नहीं है, तो इसलिए अगर आपने इस सेट का इंटीरियर निकाला है तो ये आया है, इसमें वन कॉमा टू नहीं है। लेकिन आप इंटीरियर निकाल रहे हैं ऐसे सेट का जो कि ओपन नहीं है तो भी हमें open set ही मिल रहा है। मतलब इंटीरियर जो है किसी सेट का वो हमेशा ओपन होता है, ऐसा हमें प्रूफ करना है। अब जब मैंने आपको interior point का डेफिनेशन बताया था तो मैंने बताया था कि अगर आपके पास लेट से एक सेट है, इस सेट के अंदर एक पॉइंट है लेट से एक्स, और आप कह रहे हैं कि ये जो एक्स है वो सेट का interior point है, तो ये जो एक्स है वो सेट का interior point तब होता है जब इस एक्स के पास हमें एक ऐसा neighborhood मिल जाए लेट से एन एक्स, ये neighborhood जो है वो पूरा का पूरा एस के अंदर ही लाई करना चाहिए, तब आप कहते हैं कि ये जो एक्स है वो एस का interior point है। और अगर आप किसी सेट के सारे के सारे interior point को मिलाकर एक नया सेट बना दें तो उसे इंटीरियर ऑफ सेट कहते हैं। ठीक है, अब देखिएगा प्रूफ करने जा रहे हैं हम लोग, तो मैं मान लूँगा let S be any set, ठीक है, एस बी एनी सेट, और अगर एस एम्प्टी के इक्वल है, अगर एस जो है वो एम्प्टी सेट है तो इंटीरियर ऑफ एस भी एम्प्टी होगा, और इस केस में जो हमारा एस है वो ओपन हो जाएगा, सॉरी इंटीरियर ऑफ एस जो है वो ओपन हो जाएगा, interior of S is open. कैसे, देखिएगा मैंने आपको पढ़ाया कि ये जो phi होता है वो एक open set होता है, मैंने आपको बताया था। ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि सेट जो है phi के इक्वल है तो interior of set जो होता है वो भी phi के इक्वल होता है। तो अगर ये phi एक open set है और ये phi अगर इस सेट के इक्वल है तो ये भी सेट open होगा, सिंपल। अब दूसरा केस लेते हैं कि इंटीरियर ऑफ सॉरी एस जो है वो एम्प्टी सेट नहीं है, ठीक है। तो अगर एस एम्प्टी सेट नहीं है तो ये हो सकता है कि इंटीरियर ऑफ सेट निकालने पे एम्प्टी आ जाए, हो सकता है कि नहीं हो सकता है, बताइए। आपने देखा था एन जो है वो नॉन एम्प्टी है, लेकिन अगर इसका इंटीरियर निकालें तो वो एम्प्टी आ जाता है। तो ये हो सकता है कि सेट जो है वो नॉन एम्प्टी हो, लेकिन जब आप इंटीरियर निकालें तो एम्प्टी आ जाए। तो इस केस में भी फिर S interior of S open हो जाएगा, तो interior of S is open, ठीक है, इस केस में भी क्योंकि phi open है। अब लास्ट केस मानते हैं कि एस नॉन एम्प्टी है और इंटीरियर ऑफ एस भी जो है वो भी नॉन एम्प्टी है। तो अगर interior of S non empty है मतलब इसके अंदर एक एक्स होगा, then x belongs to interior of S, ठीक है। इसको मान लीजिएगा कि आर्बिट्रेरी है, मतलब रैंडम एलिमेंट है, ठीक है। आपने इंटीरियर ऑफ एस के अंदर से एक एक्स उठा लिया है और अगर ये एक्स इंटीरियर ऑफ एस के अंदर है, इसका मतलब x is interior point of S, x is interior point of S. अरे एस के अंदर जितने interior point होते हैं वो इस सेट के अंदर होते हैं। तो अगर आपने x जो है वो इस इंटीरियर ऑफ एस से लिया है, मतलब x जो है वो एस का interior point है, और अगर x interior point है एस का, मतलब x के पास एक ऐसा neighborhood होगा जो कि एस के अंदर कंटेन होगा। This implies there exist a neighbourhood, there exist a neighbourhood N x such that N x is contained in S. मतलब अगर ये सेट है और x अगर interior point है तो x के पास एक ऐसा neighborhood मिलेगा जो कि एस के अंदर कंटेन होगा। और अगर एन एक्स एक neighborhood है तो उस केस में आपको एक ओपन इंटरवल मिल जाएगा। This implies there exist a open interval a comma b such that a comma b such that x belongs to a comma b subset of N x, और एन एक्स जो है वो एस का सबसेट है, ठीक है। अगर एन एक्स जो है वो एक neighborhood है, इसका मतलब एक ओपन इंटरवल मिलेगा जो कि एन एक्स के अंदर कंटेन होगा, और ये जो एक्स है वो उस ओपन इंटरवल के अंदर कंटेन होगा, ठीक है। मुझे ये प्रूफ करना है ना कि इंटीरियर ऑफ एस जो है, इंटीरियर ऑफ एस वो एक open set है। तो मैं ये दिखाऊंगा कि इस सेट का कोई भी मेंबर interior point होगा, ठीक है। मैं ये दिखाऊंगा कि इस सेट का कोई भी मेंबर इसी का interior point होगा। तो मैंने एक एलिमेंट उठा लिया। अगर मुझे ये दिखाना है कि x का कोई भी element, sorry interior of S का कोई भी element open, sorry interior point है, तो मुझे x का एक ऐसा neighborhood ढूंढना पड़ेगा जो इसके अंदर कंटेन हो जाए।
देखिए, अगर ये नेबरहुड एस के अंदर कंटेन होता है तो ये जो एक्स है वो एस का interior point होता है। मुझे प्रूफ करना है कि ये जो एक्स है वो इसका interior point है, ये जो एक्स है वो इसका interior point है, मुझे ऐसा प्रूफ करना है। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे एक्स का एक ऐसा नेबरहुड खोजना पड़ेगा जो इसके अंदर कंटेन हो जाए। ठीक है, देखिएगा, आ, मैं ये प्रूफ करने जा रहा हूँ ना कि ये जो ओपन इंटरवल मिला है जो अपने अंदर एक्स को रख रहा है, ये भी एक्चुअली में एक्स का नेबरहुड है। ठीक है, मैं लिखूँगा, मैं लिखूँगा open interval a comma b is neighbourhood of x. इसके पीछे रीज़न क्या है, ये जो इंटरवल है वो एक नेबरहुड क्यों है? देखिएगा, मुझे प्रूफ करना है कि ये जो ओपन इंटरवल है वो नेबरहुड है, तो मैं ये प्रूफ करूँगा कि मुझे एक ऐसा open set मिलेगा जो इसके अंदर कंटेन होगा। ठीक है, अब वो open set मैं बना सकता हूँ x minus epsilon x plus epsilon choose करके, जो कि एक्चुअली में ए कॉमा बी के अंदर होगा और एक्स इसके अंदर होता ही है, आपने पढ़ा है। एक्स जो है वो इस इंटरवल के अंदर होता है, मैंने आपको बताया था, और ये इंटरवल ए कॉमा बी के अंदर बिलोंग कर जाएगा अगर मैं एप्सिलॉन बढ़िया सा छोटा सा नंबर चूज़ कर लूँ तो, for very small epsilon, for for very small epsilon, ठीक है, for very small epsilon greater than zero. देखिए, अगर ये लाइन है और यहाँ पे अगर open interval a comma b है और यहाँ पे एक्स है, तो यहाँ पे आएगा एक्स प्लस एप्सिलॉन, अगर आप एप्सिलॉन बहुत छोटा चूज़ करें, और यहाँ पे आएगा एक्स माइनस एप्सिलॉन, तो ये आपको एक ओपन इंटरवल मिल जाएगा। ठीक है, ये ओपन इंटरवल जो है वो बड़े वाले ओपन इंटरवल यानी ए कॉमा बी के अंदर कंटेन होगा। तो इस सेट के पास एक ऐसा ओपन इंटरवल मिल गया जो कि ए कॉमा बी के अंदर कंटेन है। इसका मतलब एक्स जो है, सॉरी, ये जो सेट है वो एक्स का नेबरहुड है। जिसने भी मेरा नेबरहुड वाला लेक्चर देखा होगा ना उसको ये चीज़ समझ में आ रही होगी, जिसने नहीं देखा होगा उसको नहीं आ रहा होगा, कंफर्म है। ठीक है, मैं अगर बहुत ही छोटा सा एप्सिलॉन चूज़ कर लूँ तो ये जो नेबरहुड है वो ए बी के अंदर कंटेन हो जाएगा, सॉरी ये जो ओपन इंटरवल है वो ए बी के अंदर कंटेन हो जाएगा। तो मुझे इस सेट का एक ऐसा ओपन इंटरवल मिल गया ना जिसके अंदर कंटेन है और साथ में एक्स को अपने अंदर रख रहा है, इसका मतलब ये नेबरहुड है एक्स का। ठीक है, तो मैंने प्रूफ कर दिया। This implies a comma b is neighbourhood of x. देखिएगा, पहले ये एन एक्स एक नेबरहुड था, बाद में मैंने प्रूफ कर दिया कि ये भी नेबरहुड है। अब मैं प्रूफ करूँगा ना, ये जो नेबरहुड है एक्चुअली में ये इंटीरियर ऑफ एस के अंदर मिल जाएगा, ये जो नेबरहुड है वो इंटीरियर ऑफ एस के अंदर होगा। तो ये प्रूफ हो जाएगा कि एक्स का एक ऐसा नेबरहुड जो कि इंटीरियर ऑफ एस के अंदर है, इसका मतलब एक्स जो है वो इस सेट का interior point है। ठीक है, now we proof, now we proof a comma b is subset of interior of S. देखिएगा कैसे प्रूफ करूँगा।
Let y belongs to open interval a comma b. मैंने क्या किया, y जो है इस open interval a comma b के अंदर लिया है। समझिएगा, यहाँ open interval a comma b था, यहाँ x था, लेट से यहाँ पे y है, तो y है तो यहाँ पे भी आप चाहें तो y का एक neighborhood बना सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो एक ऐसा इंटरवल चूज़ कर सकते हैं y के पास। देखिएगा मैं लिखूँगा y belongs to a comma b, ठीक है, y minus epsilon y plus epsilon नाम का एक इंटरवल मिलेगा इस तरह से कि ये ए बी के अंदर कंटेन होगा और y जो है इस इंटरवल के अंदर कंटेन होगा, ठीक है। Y minus epsilon late से यहाँ तक आएगा और y plus epsilon यहाँ तक आएगा, अगर मैं एप्सिलॉन बहुत छोटा चूज़ करूँ तो, ठीक है। तो देखिए फिर ये जो सेट है वो एक्चुअली में अब y का भी neighborhood हो जाएगा। This implies y is sorry a comma b is neighbourhood of y also, ठीक। इसका मतलब y जो है ए कॉमा बी जो है वो S के अंदर कंटेन है। समझिएगा, y का एक ऐसा neighborhood जो S के अंदर कंटेन है, इसका मतलब y एक interior point है। This implies y is interior point, ठीक है। Y जो होगा एक interior point होगा, और y अगर interior point है इसका मतलब y जो है इंटीरियर ऑफ S के अंदर बिलोंग करेगा। तो आपने क्या किया, देखिए आपने इस सेट के अंदर एक एलिमेंट उठाया और प्रूफ कर दिया कि ये वाला एलिमेंट जो है वो इंटीरियर ऑफ एस के अंदर भी कंटेन है। यहाँ का हर एक एलिमेंट इसके अंदर कंटेन है, इसका मतलब this implies a comma b is subset of interior of S, और x जो था वो ए कॉमा बी के अंदर था, a comma b interior of S के अंदर है। तो देखिए x का एक ऐसा neighborhood जो इंटीरियर ऑफ एस के अंदर कंटेन है, x का एक ऐसा neighborhood जो इंटीरियर ऑफ एस के अंदर कंटेन है, इसका मतलब x जो है वो interior point है इस सेट का, x एक interior point है इस सेट का। This implies x is interior point of interior point of interior of S. This implies interior of S is open set. फिर से समझा रहा हूँ, मुझे मालूम है टफ है, ठीक है, चिंता करने की कोई बात नहीं है, सबको टफ लगा है, ठीक है, ऐसा नहीं सिर्फ आपको लग रहा है। देखिए अगर S एक कोई सेट है और S अगर एम्प्टी है तो इंटीरियर ऑफ S भी एम्प्टी होगा, तो उस केस में phi जो है वो एक open set होता है, तो ये भी फिर open set हो जाएगा, ख़त्म। अगर S नॉन एम्प्टी है तो ये तो हो सकता है ना कि इंटीरियर ऑफ S एम्प्टी आ जाए, उस केस में भी इंटीरियर ऑफ S ओपन हो जाएगा क्योंकि phi ओपन होता है। अब हमने माना कि S नॉन एम्प्टी है और इंटीरियर ऑफ S भी नॉन एम्प्टी है, तो अगर ये नॉन एम्प्टी है मतलब इस सेट के अंदर एक ऐसा x होगा मैंने इस सेट का कोई एक रैंडम एलिमेंट एक्स उठा लिया। मैं दिखाऊंगा कि ये जो एलिमेंट है ना वो इस सेट का interior point है। मैं प्रूफ करूंगा कि ये जो आपने एलिमेंट लिया है इस सेट में से, ये जो एलिमेंट है वो इस सेट का interior point है। तो आपने ये जो एक्स लिया था वो इस सेट के अंदर था, तो इसका मतलब एक्स जो है interior point होगा एस का। इसका मतलब एक ऐसा neighborhood मिलेगा जो एस के अंदर कंटेन होगा, और अगर एन एक्स neighborhood है तो उसके अंदर एक ऐसा ओपन इंटरवल मिलेगा जो एन एक्स के अंदर कंटेन होगा, और एन एक्स एस का सबसेट था, मतलब ए बी जो है वो एस का सबसेट होगा, ऑब्वियस सी बात है। मैं ये प्रूफ करना चाह रहा था कि ये जो ओपन इंटरवल मिला है ना, जो कि एन एक्स के अंदर प्रेजेंट है, ये भी मैं एक्चुअली एक्स का neighborhood है। मैं ये प्रूफ करना चाह रहा था कि ये जो ओपन इंटरवल मिला है वो भी एक्स का neighborhood है। क्यों? क्योंकि अगर मुझे ये प्रूफ करना है कि एक्स जो है वो interior point है इस सेट का, तो मुझे एक्स का एक ऐसा neighborhood खोजना पड़ेगा जो इसके अंदर प्रेजेंट हो, और वो neighborhood मैं खोजा हूँ ये। तो पहले मैंने प्रूफ किया कि ये neighborhood है। कैसे प्रूफ किया? इस ए कॉमा बी इंटरवल के अंदर एक और ओपन इंटरवल मिल जाएगा इस टाइप का, वो अपने अंदर एक्स को रखेगा ही। तो इस सेट के अंदर एक ऐसा ओपन इंटरवल मिल गया जो अपने अंदर एक्स को रखे है, मतलब ये जो सेट है वो neighborhood है। ये लाइन उसी को समझ में आएगी जिसने मेरा इंटर, अ, neighborhood वाला वीडियो देखा है। तो हम लोगों ने प्रूफ कर दिया था कि ये जो सेट है वो एक्स का neighborhood है। अब मैं ये प्रूफ करूँगा कि ये जो ओपन इंटरवल आया है ना वो इंटीरियर ऑफ एस के अंदर कंटेन है, क्योंकि अगर ये मैंने प्रूफ कर दिया तो ये प्रूफ हो जाएगा कि एक्स के पास एक ऐसा neighborhood है जो इस सेट के अंदर कंटेन है, तो इसका मतलब फिर एक्स interior point हो जाएगा इस सेट का। ठीक है, तो मैंने क्या किया, इस सेट का एक वाई मेंबर ले लिया। फिर मैंने देखा कि वाई के पास भी एक ऐसा ओपन इंटरवल होगा जो इसके अंदर कंटेन होगा, y minus epsilon y plus epsilon type का। इसका मतलब ये जो सेट है वो वाई का neighborhood है। neighborhood का डेफिनेशन फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है? देखिए इस सेट के अंदर एक ऐसा ओपन इंटरवल मिल गया जो कि ए कॉमा बी के अंदर कंटेन है, मतलब ये जो सेट है वो वाई का neighborhood है। बेसिकली इस सेट के अंदर जितने भी पॉइंट होंगे ना वो खुद इसका neighborhood हो जाएंगे। इस सेट के जितने भी पॉइंट होंगे उनका ये खुद neighborhood हो जाएगा, ये मैं कहना चाहता हूँ। तो वाई आपने लिया इस सेट में से और प्रूफ कर दिया कि ये जो सेट है वो वाई का neighborhood है। ठीक है, और ये जो neighborhood था वो तो एस के अंदर था, तो वाई, सॉरी, ये जो सेट है वो वाई का neighborhood है और ये neighborhood एस के अंदर कंटेन है। इसका मतलब वाई जो है वो interior point हो जाएगा, और y interior point है मतलब y इंटीरियर ऑफ एस के अंदर होगा। और अगर y इंटीरियर ऑफ एस के अंदर है इसका मतलब a comma b interior of S का सबसेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस सेट का हर एक मेंबर आपने प्रूफ कर दिया कि इंटीरियर ऑफ एस के अंदर है, मतलब सबसेट है। ठीक है, तो ये तो एक्स का भी neighborhood था, तो एक्स का एक ऐसा neighborhood जो इस इंटीरियर ऑफ एस के अंदर कंटेन है, मतलब एक्स जो है वो interior point है इंटीरियर ऑफ एस का, इसका मतलब x is interior point of interior of S. और ये जो एक्स था वो तो रैंडम एलिमेंट था इंटीरियर ऑफ एस का, इसका मतलब interior of S is open set. खत्म। बहुत कम लोगों को समझ में आया होगा, मुझे पता है। जिनको नहीं भी समझ में आया ना, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। सेम थ्योरम मैं आपको topology में भी पढ़ाऊँगा, वहाँ बहुत आसान हो जाएगा ये प्रूफ।
यहाँ रियल anaylsis में हम लोग थोड़ा सा बाउंड हो जाते हैं ना, तो इसलिए थोड़े थोड़े प्रूफ जो होते हैं वो कठिन हो जाते हैं। लेकिन जब topology या मैट्रिक स्पेस पढ़ेंगे हम लोग तो ये प्रूफ इतना आसान होगा ना कि तीन से चार लाइन में आ जाएगा। तो अगर आपको ये प्रूफ नहीं भी समझ में आया तो कोई चिंता करने की बात नहीं है, आप बस सिंपली थ्योरम का स्टेटमेंट याद रख लीजिए कि किसी भी सेट का जो इंटीरियर होता है वो एक open set होता है। किसी भी सेट का जो इंटीरियर होता है वो एक open set होता है, बस इतना याद रख लीजिए। और अगर अच्छे से समझना है इस प्रूफ को तो वो तभी हो सकता है जब आप neighborhood का कॉन्सेप्ट अच्छे से जानते हो, इंटीरियर ऑफ एस का कॉन्सेप्ट अच्छे से जानते हो, तभी आपको ये थ्योरम समझ में आएगा। मुझे मालूम है आधे से ज़्यादा लोग आप वैसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे होंगे, तो अगर आपने नहीं देखे तो आपको नहीं समझ में आएगा, ऑब्वियस सी बात है। मैथ में चीज़ें बहुत कनेक्ट होकर चलती हैं, एक भी चीज़ नहीं समझ में आएगी तो अगली चीज़ नहीं समझ में आएगी। चलिए इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस लगा लेते हैं। तो क्वेश्चन है कि अगर एस है one, one by two, dot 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 इस टाइप के एलिमेंट्स और टी है आपका open interval, sorry close interval zero comma one, तो अगर आप टी में से एस घटाएँ और इसका इंटीरियर निकालें तो ये open set होगा, open set होगा कि नॉट अ open set होगा, बताइए। open set होगा कि open set नहीं होगा? तो इसमें कुछ ज़्यादा सोचना ही नहीं है। ये सेट कुछ भी हो, अगर इसका इंटीरियर निकालेंगे तो open set ही आएगा। अभी हम लोगों ने पढ़ा है किसी भी सेट का इंटीरियर जो होता है वो open set होता है। तो बिना एस टी माइनस एस निकाले, बिना टी माइनस एस निकाले आप पता कर सकते हैं कि ये जो सेट आएगा वो open set आएगा। यही ये थ्योरम कहना चाहता है। तो ये open set होगा, ये वाला आंसर नहीं होगा, क्योंकि किसी भी सेट का जो इंटीरियर होता है वो open set होता है। ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि interior of S, interior of S ये ओपन होगा कि नहीं, ओपन होगा कि ओपन और नॉट. ठीक है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जिन लोगों को प्रूफ नहीं समझ में आया प्लीज़ दो से तीन बार देखिए प्रूफ को, तभी समझ में आएगा। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि हम लोग प्रूफ जो है रियल anaylsis में कर रहे हैं। सेम प्रूफ जब मैं topology या मैट्रिक्स में कराऊंगा ना, इतना आसान लगेगा कि कोई भी समझ जाएगा इसे। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि ये समझा नहीं जा सकता है। नहीं समझ में आ रहा है कम से कम एक से दो बार देख लीजिए। देखने से क्या होगा ना, आपका analysis पार्ट बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। और जब आप आई आई टी एग्जाम या फिर नेट या फिर टिफर जैसे एग्जाम्स देने जाएंगे ना, तो वो एग्ज़ाम्स यही डिमांड करते हैं कि आपका analysis पावर अच्छा होना चाहिए। ठीक है, तो आज के वीडियो से इतना ही। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगले वीडियो में हम लोग कुछ और थ्योरम्स करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।